आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। तो खबर लखनऊ से आपको बता दें, जहाँ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष बृजलाल खाबरी ने कांग्रेस मुख्यालय पर एक प्रेस वार्ता की है। इस प्रेस वार्ता में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष बृजलाल खाबरी ने योगी सरकार पर जमकर निशाना साधा। वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार समाज में हिंदू मुस्लिम की राजनीति कर लोगों के बीच में नफरत फैलाने का काम कर रही है। वहीं योगी सरकार द्वारा नवरात्र पर किए जा रहे रामायण पाठ पर उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया भी दी है। तो चलिए आपको सुनाते हैं इस दौरान उन्होंने क्या कुछ कहा है।
कांग्रेस पार्टी के उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष बृजलाल खाबरी हमारे साथ हैं। आज आपने एक अहम प्रेस वार्ता करते हुए सरकार पे सवाल उठाया है। बात की जाए तो बीते दिन एससी एसटी समाज की जमीनों की खरीद बिक्री पर नियमों में बदलाव किए गए हैं। जिला अधिकारी के बिना परमिशन के जमीनें खरीद खरीदी और बेची जा सकेंगी। इस फैसले पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, जो फैसला लेने जा रही सरकार, अखबारों के माध्यम से जैसे ही सूचनाएँ पढ़ने को मिली तो कांग्रेस पार्टी ने निर्णय लिया है कि राज्यपाल महोदया के सामने जाकर के कांग्रेस का एक प्रतिनिधिमंडल इस बात को उन्हें बताए कि इस तरीके के कानून जो बनाने जा रहे हैं, अभी तक एस सी एस टी की ज़मीनों को बेचने के पहले परमिशन चाहिए थी जिलाधिकारी की। जिलाधिकारी की परमिशन को हटा करके छुट्टा बेचने का जो कानून बनाने जा रहे हैं, ये इस प्रदेश की एस सी एस टी समुदाय की जनता का बड़ा नुकसान करेगी। ये कानून अगर बन जाता है तो सीधे सीधे दबंग लोग उनकी ज़मीनों को लूट लेंगे, वो विरोध नहीं कर पाएँगे, क्योंकि जिस तरीके की हिटलर शाही इस सरकार में है, जिस तरीके की गुंडागर्दी बढ़ी हुई है, दबंग लोग बिल्कुल दबंगी के साथ सब काम करते नजर आ रहे हैं, उससे ये एस सी एस टी के लोग फेस नहीं कर पाएँगे और अपनी ज़मीनों को औने पौने दामों में उन्हें देनी पड़ेंगी। उदाहरण के तौर पे अभी मैंने आपके बीच में रखा है, एक बारह एकड़ से पहले कोई उनका एक प्रोजेक्ट नहीं होगा, ऐसा भी उसमें अखबार में है। हम बारह एकड़ तब पूरा कर पाएँगे, माना कि हम ही एक दस एकड़ के प्लॉट के मालिक हैं, बगल में हम किसी एससी के परिवार की दो एकड़ ढाई एकड़ ज़मीन है, हमारा दस से बारह नहीं हो रहा है और हमारा प्रोजेक्ट पास नहीं हो रहा है, तो वो ढाई एकड़ दो एकड़ ज़मीन एससी की है, अगर हम उसको लेते हैं तो डीएम से परमिशन लेना है, और डीएम परमिशन इसलिए नहीं दे पाएगा कि वो सवा तीन एकड़ से अंदर है, बाहर नहीं है। अब मामला बनता है कि अब वो कैसे वो ढाई एकड़ हमारे में आए कि हम साढ़े बारह पे पहुँचे, तो इन सब ने मिलकर के सरकार को सलाह दी है और सरकार इस पर काम करने जा रही थी। अखबारों के माध्यम से पता चल गया तो ये करने जा रही कि वो डीएम के परमिशन की अब ज़रूरत नहीं है, वो खरीदी बेची जा सकती है, सामान्य वर्ग के लोग ले सकते हैं।
वो बेचे ना बेचे, लेकिन ये दस एकड़ वाला ज़बरदस्ती उसको बेचने के लिए मजबूर कर देगा और उसका सत्यानाश हो जाएगा।
मतलब आपके कहने का मतलब जो प्रॉपर्टी डीलर्स हैं वो ऐसी जमीनों को निशाना बनाएँगे।
निशाना बना लिया है, बिल्कुल बना लिया है। और इसका सबसे बड़ा नुकसान अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों को होगा। इसलिए कांग्रेस पार्टी उनके साथ खड़ी है कि उनका नुकसान ना हो, ऐसे कानून का विरोध करेगी। कांग्रेस ने किसानों के साथ काले कानून बनाए गए, उनका भी विरोध किया जम के, इसका भी विरोध करेंगे। इसलिए आज आपके माध्यम से हमने पूरे प्रदेश में इस बात को कहा है कि ऐसा कानून बनता है तो कांग्रेस उन गरीबों, अनुसूचित जाति और जनजाति के साथ खड़ी नजर आएगी।
बात की जाए तो उत्तर प्रदेश की योगी सरकार उत्तर प्रदेश के पचहत्तरों जिलों में जिलाधिकारी के माध्यम से पाठ करवाने जा रही है नवरात्रि के अवसर पे। इस निर्देश पे आप क्या सोचते हैं और क्या कहेंगे?
अब कहना तो आ गया था लेकिन अब कहूँगा नहीं। हमें तो ये लगता है कि इसके पीछे कोई और बड़ा षड्यंत्र है। भाई रामायण कथा भागवत गांव गली मोहल्लों में बहुत होती रही, हर साल होती रही, हमने भी कराई है। जब हम गांव में रहते थे तो हमने भी कराया है। गांव के लोगों ने चंदा इकट्ठा किया, रामायण कथा भागवत सब इकट्ठे हो गए, उसमें एक सौहार्दपूर्ण वातावरण हुआ करता था। ये एक लाख रुपए दे करके ये कथा भागवत का सिस्टम ये सरकार क्यों कर रही है? क्या इन क्या इनके द्वारा ज़्यादा पाप हो गए क्या?
आप आरोप भी लगा रहे हैं इससे भ्रष्टाचार होगा, चपरासी से लेकर अधिकारी तक इसमें संलिप्त रहेंगे, आप आरोप लगा रहे हैं।
बिल्कुल, मैं यही तो पूछ रहा हूँ, क्या ज़्यादा पाप हो गए जो एक लाख रुपया दे करके धर्म करवा रहे हैं? अरे धर्म करता है आदमी अपने लिए करता है। हम चंदा दे के कथा भागवत रामायण कराते हैं, सुनते हैं तो अपने पाप कम करने के लिए करते हैं। लेकिन सरकारी पैसे से क्या सरकार अपने पाप धुलवा रही है क्या? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ ये क्यों एक लाख रुपए डीएम के माध्यम से भेजा जा रहा है। इसके माध्यम से तो एक बहुत बड़ा कलेक्शन का काम शुरू हो जाएगा। चपरासी से लेकर के अधिकारी तक इसमें चंदा देते नजर आएंगे। उदाहरण के तौर पे एक सर, इसी सरकार ने तिरंगा घर घर लगाने की जब बात आई थी तो चपरासी से भी चालीस रुपए का झंडे का दाम लिया गया था। अधिकारी की तो बात छोड़ो, जो संविदा कर्मी थे उनसे कहा गया था कि तीस झंडे आप लाएंगे, गांव से चंदा करके लाते हो कि अपनी जेब से देते हो मैं नहीं जानता हूँ। तो इस तरीके का कलेक्शन होकर के एक दिन में पूरे देश में जो तिरंगा झंडा लगाने का जो स्कीम लागू की थी उसमें इतना बड़ा करप्शन हुआ था कि सोचा नहीं जा सकता है। तो ये कमाने के रास्ते हैं। एक किसी बुजुर्ग ने एक कहानी सुनाई थी, एक राजा के शासनकाल में एक कर्मचारी बहुत तेज था और उस कर्मचारी से सब नाराज़ रहते थे। राजा से शिकायत की। राजा ने कहा ऐसे कर्मचारी की शिकायत आ रही तो इसको कहीं हम ऐसी जगह भेजते हैं, इसको एक नया पैसा कहीं ना मिले। तो किस काम में भेज दिया राजा ने? बोले जाइए उस समुद्र के किनारे और समुद्र में लहरें गिनिए कितनी आती हैं, एक दिन में समुद्र की लहरें कितनी आएंगी वो काउंट करके मुझे बताना। बोले ठीक है साहब, जहाँ भेज दोगे वहीं हम तो आपके हुक्म के गुलाम हैं। वहाँ जा कर के वो दो दिन चार दिन सूखा रहा, पांचवें दिन उसने प्लान कर लिया, एक फरमान जारी करा दिया, जितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग वाले थे उनको सबको बुलाया, बोले एक बिल्डिंग नीची करो, हमें लहरें गिनने में दिक्कत आ रही है। जब बड़ी बड़ी बिल्डिंगों के मालिक कहने लगे तो हमारी बिल्डिंग गिरा देगा, तो फिर उसको फिर हरियाली शुरू हो गई। तो वही ये सरकार कर रही है, उन दो को बचाने के लिए तरह तरह के कानून ला करके कैसे ये जिंदा रहें दो, उन्हें जिंदा करने की ये स्कीमें हैं और स्कीमों का कहीं अंत नहीं है। सरकार स्कीमें बनाती रहेगी उन दो को बचाने के लिए। तो हम दो हमारे दो का नारा जो राहुल जी ने दिया है वो इस देश को सत्यानाश कर देगा।
अध्यक्ष जी, आखिरी सवाल, प्रदेश के bijlivibhag के कर्मचारी कल द-, दस बजे रात से धरनारत हैं, आंदोलनरत हैं अपनी मांगों को लेकर। वहीं सरकार की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा जा रहा है कि bijlivibhag घाटे में है। आप क्या सोचते हैं उनके प्रदर्शन पे? और लगातार जो ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा की प्रेस वार्ता हो रही है, कल देर शाम हुई, आज एक बजे के तीस मिनट पे हुई, आपने उससे, आप भी उससे रूबरू हैं, क्या सोचते हैं?
देखिए, ये मैं फिर कह रहा हूँ, ये हम दो हमारे दो की स्कीम है। ये भी इस तरीके के प्रताड़ित करके ये प्राइवेट सेक्टर को देने वाले हैं। अभी मैं आज ही आ रहा था तो एयरपोर्ट पे जो बात चल रही थी, एक सौ निन्यानवे रुपये डेवलपमेंट चार्ज है आज की तारीख में। आने वाली एक अप्रैल को चार सौ नहीं, सीधे एक हज़ार बढ़ाए जा रहे हैं। एक हज़ार एक व्यक्ति पर डेवलप चार्ज, डेवलपमेंट चार्ज लगेगा तो कितना हुआ? ग्यारह सौ पंचानवे रुपये। और जो ग्यारह सौ पंचानवे रुपये जो देगा वही हवाई अड्डे पे जाएगा, हवाई जहाज से जाएगा। इतना बड़ा टैक्स किसके लिए तैयार हो रहा है? ये हम दो हमारे दो को बचाने के लिए। कहीं पे भी आप जाइए, मैंने जो अभी कहानी सुनाई है वो इस कहानी के इर्द गिर्द हैं हम। कहीं भी जाइए दो पे दो हैं, हम दो हमारे दो को बचाने के लिए देश को कहीं भी ले जाना पड़े हम ले जाएंगे, उसकी चिंता मत करो।
आखिरी सवाल, भारत जोड़ो यात्रा हुई, सफल यात्रा रही, उसके ठीक बाद हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा हुई, क्या स्थिति है?
हाथ से हाथ जोड़ो की यात्रा की हमारी जो स्थिति है, हर एक ब्लॉक स्तर पे, हर एक गांव में हमारी पार्टी के लोग जा रहे हैं। और मैं चौबीस तारीख को अपने जिला, पूरे प्रदेश के जिला अध्यक्षों को और एक विधानसभा की तैयारी, कितना काम किया कितना किया, उसके लिए हमने मीटिंग बुलाई है, समीक्षा करेंगे और जहाँ पे जो भी, अ, कमी बेशी होगी उसको पूरा करेंगे।
जी।
शुक्रिया हमसे बात करें। तो हमारे साथ कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बृजलाल खाबरी थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि एससी, एससी, एसटी समाज के जम, जो लोग हैं उनकी जमीनों के खरीद और बिक्री में जो फेरबदल आए हैं उससे कहीं ना कहीं दबंगों के उस पर उनकी जमीनों पर निशाना रहेगा। और साथ ही संविदा कर्मियों पर उन्होंने कहा कि उनकी समस्याओं पर सरकार को सोचना और देखना चाहिए। कैमरामैन विजय के साथ विभांशु, प्राइम टीवी लखनऊ।
वहीं बिजली कंपनियों में चेयरमैन और प्रबंध निदेशक के चयन और कई अन्य मुद्दों को लेकर उत्तर प्रदेश के बिजली कर्मियों की तीन दिन की प्रदेश स्तरीय हड़ताल लगातार जारी है। उत्तर प्रदेश में बिजली कर्मचारियों की हड़ताल का असर हर जगह देखने को मिल रहा है। लखनऊ में भी लोगों को काफी असुविधाओं का सामना करना पड़ रहा है। बिजली कर्मचारियों और अधिकारियों द्वारा बहत्तर घंटे की के लिए हड़ताल पर चले जाने के कारण बिजली घरों पर ताले, ताले लटक रहे हैं। यूपी राज्य संयुक्त संगठन के लोग अपनी बात पर डटे हुए हैं और इस हड़ताल को जारी रखने की बात कर रहे हैं। ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि जो हड़ताल कर रहे हैं वो गैर जिम्मेदाराना संगठन है और कई संगठन विभाग के पक्ष में भी हैं। साथ ही उन्होंने हड़ताल करने वाले कर्मचारियों को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर कहीं उग्रता पर उतरे या किसी सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया तो उनके ऊपर विधिवत कार्रवाई की जाएगी। अब इस मामले को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट में कर्मचारी नेताओं को 20 मार्च को तलब भी किया है और जिसमें बिजली कर्मचारी संघर्ष समिति के अध्यक्ष शैलेंद्र दुबे सहित कई लोगों को वारंट जारी किया गया है।
आज प्रदेश भर में bijlivibhag के कर्मचारी आंदोलनरत हैं और अपनी कई सूत्री मांगों को लेकर आज प्रदेश के हर एक कोने में अपनी मांग कर रहे हैं। साथ ही साथ कार्य का बहिष्कार किए हैं। राजधानी लखनऊ में विद्युत कर्मचारी संयुक्त संघर्ष समिति के तत्वाधान में यहाँ तमाम जो विद्युत कर्मचारी हैं वो एकत्रित हैं। हमारे साथ एक पदाधिकारी हैं, कार्यवाहक अध्यक्ष हैं। सर, आज आप लोग आंदोलनरत हैं, कल रात 10 बजे से आप अपनी हड़ताल की शुरुआत कर चुके हैं। किन मांगों को लेकर हड़ताल किए हैं? और बात की जाए तो ऐसी जैसे आपकी तरफ से दलील जो दी जा रही है कि ऊर्जा मंत्री को हमने अपने कुछ बिंदुओं पर रखे थे और बिंदुओं पे उन्होंने 15 से 20 दिन में उसका जवाब देने की बात कही गई थी और आज सैकड़ों दिन हो गए हैं, जवाब नहीं मिला। इस तरह का जो आरोप लगा जो उसको लेके क्या कहेंगे?
देखिए, हमारी मांगे थी, उन मांगों को लेकर के हमने अक्टूबर नवंबर के महीने में जन जागरण अभियान चलाया था। उसके बाद कार्य बहिष्कार किया था। उस कार्य बहिष्कार के दौरान माननीय ऊर्जा मंत्री जी के साथ एक समझौता हुआ था। उस समझौते, लिखित समझौता है, माननीय मंत्री जी उन मांगों से सहमत थे। हमारी सिर्फ एक मांग है, बाकी कोई मांग नहीं है कि जो हमारे साथ माननीय मंत्री जी ने समझौता किया था उस समझौते को वो लागू करा दें, बस।
समझौता क्या था, क्या क्या बिंदुओं पे समझौते की बात कही गई थी?
देखिए, वो समझौता बहुत डिटेल है। उसमें ये है कि पावर कारपोरेशन में जो संविदा मजदूर हैं, एक निगम एक पैसा देता है, दूसरा निगम दूसरा पैसा देता है। उसमें कहा गया है कि संविदा मजदूरों को एक तरह का वेतन दिया जाए, ये छोटी सी मांग है। हमारा ये है कि हमको तीन प्रमोशन मिलता था पहले पूरे लाइफ में, वो ख़त्म कर दिया कारपोरेशन ने। हम चाहते हैं कि उसकी बहाली कर दी जाए, इस पर भी सरकार की सहमति है। सरकार इस पर भी सहमत है कि आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन से एमडी का और चेयरमैन का चुनाव होगा, वो हमारे समझौते में है, उस पर सरकार सहमत है। तो इस तरह की छोटी-छोटी मांगे हैं और ये सारी मांगे जो हैं प्रबंधन के स्तर की हैं ज़्यादातर मांगे। तो प्रबंधन बोनस देने की मांग है, हमारे हमको तीन साल से बोनस नहीं मिला है।
अच्छा, उनके पास कहा जा रहा है, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ है, ऊर्जा मंत्री ने कहा है कि विद्युत विभाग घाटे में है, कर्ज में है, तो बोनस कैसे मिलेगा?
देखिए, जब बोर्ड को जब बोर्ड को तोड़ा गया था 2000 में, उस समय कहा गया था कि उत्तर प्रदेश विद्युत राज्य विद्युत बोर्ड को तोड़ रहे हैं क्योंकि ये घाटे में है, हम इसको कंपनी बनाएंगे तो ये मुनाफे में चलेगा। हम कर्मचारी संगठन उस समय भी विरोध कर रहे थे कि इससे घाटा खत्म नहीं होगा, घाटा खत्म होगा नीतियों को बदलने से। उस समय बोर्ड से कहा जाता था कि तीन परसेंट के मुनाफे पर आप काम करेंगे। अभी कंपनी के रूप में कंपनी बना दिया गया, अलग-अलग उत्पादन निगम अलग हो गया, पारेषण अलग हो गया, वितरण कंपनियां अलग हो गई। इस तरह से मैनेजमेंट का खर्चा और बढ़ गया और इसकी वजह से घाटा और बढ़ गया। तो बोर्ड को तोड़ने से घाटा कम नहीं हुआ, ये हम भी बोल रहे थे उस समय, आज भी हमारे सामने है। और मंत्री जी को जो कह रहे हैं, हमारा जो उत्पादन निगम है वो घाटे में नहीं है, वो मुनाफे में है। लेकिन उत्पादन निगम को मजबूत करने के बजाय सरकार उसको कमज़ोर करना चाहती है और इसीलिए ओबरा और अनपरा हमारा घर है, हमारे पास उत्पादन निगम के पास ज़मीन है, वहाँ कोयला है, पानी है, हमको कारखाना लगाने की इजाज़त देने के बजाय ये दूसरे को कारखाना लगाने की दे रहे हैं।
कितने संगठन आपके इस हड़ताल में सम्मिलित हैं?
हमारे साथ बीस संगठन हैं, अगर आप चाहेंगे तो मैं उन बीसों का एक एक का नाम पढ़ कर सुना दूंगा, लेकिन संख्या बीस संगठन है। इसमें संविदा मजदूर से लेके जूनियर इंजीनियर से लेके अभियंता सब सब संगठन शामिल हैं।
कहा जा रहा है, मंत्री जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि कई संगठन हमारे समर्थन में है और उनकी तरफ से उन्होंने नाम लेकर कई संगठनों के लगभग आठ से नौ संगठनों का नाम लिया है जो उनके साथ बता रहे हैं कि हमें समर्थन दे रहे हैं। वहीं उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि अगर जो भी कर्मचारी हाजिरी लगाकर और आंदोलन या धरना में सम्मिलित होता है तो उसकी नौकरी पे गाज गिरेगी।
तो ये तो मंत्री जी देखिए, ये संविधान में व्यवस्था है। हड़ताल का मतलब क्या है? हड़ताल का मतलब यह है कि हम कानूनी रूप से काम नहीं करेंगे। ये ट्रेड यूनियन एक्ट में हमको अधिकार मिला हुआ है, भारत का संविधान ये अधिकार देता है, तो हम हड़ताल पर नहीं हैं।
हम दस्तखत करके और काम नहीं करेंगे तो कार्रवाई होगी, लेकिन हम तो हड़ताल पर हैं, न हम दस्तखत करेंगे न काम करेंगे। सरकार ज़्यादा से ज़्यादा करेगी, हमारा वेतन काट लेगी। तीन दिन का वो हम वेतन कटाने के लिए तैयार हैं, हम मानसिक रूप से तैयार हैं और इसीलिए तीन दिन का हम हड़ताल कर रहे हैं। न हम दस्तखत करेंगे न हम काम करेंगे।
जो आप लोग का संगठन का समूह है, माननीय मंत्री जी कह रहे हैं कि वो गैर जिम्मेदार लोग हैं, हम संवाद स्थापित किए मगर बात नहीं बनी।
माननीय मंत्री जी का ये, ये आरोप गलत है, हम इससे इनकार करते हैं। हम गैर जिम्मेदार संगठन नहीं हैं, हम जिम्मेदारी को समझते हैं और इसीलिए उसी जिम्मेदारी के तहत माननीय मंत्री जी को बार-बार समय दिया गया। जब इन्वेस्टर जो ग्लोबल समिट हो रही थी उस समय इन्वेस्टर समिट के समय हमने अपने कार्यक्रम को स्थगित रखा और हमने 16 फरवरी को जाकर के सरकार को नोटिस दिया कि हम 16 मार्च से हड़ताल बहत्तर घंटे का करेंगे और बहत्तर घंटे का हमारा हड़ताल है।
जी, इन्वेस्टर समिट आखिरी सवाल, बहत्तर घंटों में अगर आपकी बात नहीं बनती है तो आगे की क्या आप लोग का कदम होगा?
उसके बाद संघर्ष समिति बैठेगी, विचार करेगी कि आगे हमारी रणनीति क्या होगी इस समझौते को लागू कराने के लिए।
जी बिल्कुल, तो हमारे साथ कार्यवाहक अध्यक्ष थे संघर्ष समिति, जिनका साफ तौर पे कहना है कि हम अपनी मांगों को लेकर मांगते रहेंगे और बहत्तर घंटे में अगर बात नहीं बनी तो हम सभी संगठन बैठकर और आगे की रणनीति पर चर्चा करेंगे। कैमरामैन विजय के साथ विभांशु, prime TV lucknow.
तो आपने देखा कि किस तरीके से जो विद्युत कर्मियों की हड़ताल है उस पर हाईकोर्ट भी अब सख्त हो चुका है और उसने साफ तौर पर कहा है कि अगर किसी भी तरीके से सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जाएगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसी कड़ी में हमारे सहयोगी ने बातचीत करते हुए ये भी समझा कि आगे किस तरीके से क्या कुछ और एक्शन लिया जाएगा जिससे हड़ताल जल्द से जल्द खत्म हो सके। हमारी आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए प्राइम टीवी।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
राजनीति से।